दोस्तो आज तक आपने बहुत सारे जानवरों को देखे होंगे लेकिन मैं इतने यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आज मैं जेन जेन जानवरों को दिखाने जा रहा हूँ उन्हें आप इसके पॉले कभी नहीं देखे होंगे यकिन मनिया इन्हें देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे क्योंकि ये जर्वर काफी रियर और एट्रक्टिव है तो आज की ये वीडियो काफी चल्ड़ा इंट्रेस्टिंग होने माली है इसलिए वीडियो को अंद तक जरूर दिखीएगा और आगे बढ़ने से पहले प्लीज हमारे चैनलों को सस्काइब करके वीडियो के एक लाइक कर दे ताकि आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिलती रहे तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं कमोडो ड्राइगान अक्सर घरों में छोटी-छोटी छिपकोलियों को देखकर दोग डर जाते हैं तो क्या होगा जब उससे हजार गिना बड़ी छिपकी लिए उनके सामने ही आ जाए तो देखिए इस कमोडो ड्राइगान को जो काफी ड्रावना है इसके आसपास तो जंगल एक खतरनाक जानवर भी नजर नहीं आते हैं आपको जानका हैरानी होगी ये जानवर इस धर्ती पर चार मिलियन वर्ट पहले से ही सर्वाइवल कल रहे हैं इसका वजन करी भी एक ख़़र किलो तक होता है और इसकी साइस दो मिटर तक ये इतने खतरनाक होते हैं कि ये जिन्द हैं जानवरों को खा जाते हैं मैंटरा रे सार के के फैमिली से बिलॉंग करने वाले मैंटरा रे समुन्द के घहराई में रहने वाले जानवरों में से एक है ये दिखने में किसे चमगादर के जैसी होती है आपको जाने का हैरानी होगे कि इनकी लांबाई 6-8 मीटर तक हो सकती है तो वहीं इसका वजन 14 सा किलो तक मेंटर पूरी तरह से समुन्द के घहराईों में रहते हैं इसलिए विश्य सग्यों के पास इनके बारह में कोई खास जनकाली नहीं है इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इसी हम किसी एडुटेरियों में कैद करके नहीं रख सकते हैं मंटर एक काफी रियर क्रियेचर है वाइट बंगाल टाइगर दोस्तो वाइट बंगाल टाइगर बियादी खुबसूरत होते हैं इनकी स्कीन की तरह इनके सरीर में काफी संदार होते हैं और इसे सक्तिसाली और महानता का प्रतीक भी माना जाता है इनकी आखों का बनावर देता है दोस्तों आपको बताते कि ये टाइगर काफी रियर है क्योंके दुनिया भर में इसके संख्या मातर 200 बची है जिसमें से 12 इंडिया में है दोस्तों इस टाइगर को आप देखे हो तो आप बहुत ही लग्की इंसान है पुलर बीयर बढ़ फिले जगा पर पाई जा प्रति हावर के स्पीड से दोर सकते हैं इनका वजन करीब 180 किलों तक होता है और यह भोजन के लिए समुद्रे जीओ पर निर्वर रहते हैं तो दोस्तों यह रहें दूनिया के सबसे अनोखी और रियर जानवर आपको यह वीडियो कैसा लगा मैं कॉमेंट में जरूर बताए और जान इस पर प्लीज हमारे चैनल को सस्काइब करके वीडियो के क्लाइक कर दें ताकि आपको ऐसे इंट्रेस्टी मीडियो देखने के लिए मिलती रहें